हेलो प्रैंट है वेलकम टॉ आवर चैनल सोशल लाइफ हाज दोस्तो मालदिषस के पुछ राति मौनटीकल क्रैसस के बारप में yahoo OGD से ओर रहा है। लेकिन इसकी शुरुवात 2015 से ही हो गए थी क्योंकि माल्दिफ्स के प्रेज़ेंट अब्दुल्ला येमीन ने अपने मेन ओपोजिशन पार्टी की लीडर्स को जेलों में बन करना शुरू कर दिया था इसमें से माल्दिफ्स की एक्सपर रेजेंट मुम्मद नशीद भी थे लेकिन वो किसी तरह माल्दिफ्स छोड़कर युके चले गए अपनी हेल्थ की समस्या बता कर दोस्तों माल्दिफ्स में दो मेन पॉलिटिकल पार्टी से पहली है माल्दिवियन डेमकृटिक पार्टी जो चलाते हैं मुम्मद नशीद जो अब एक्जाइल में है और दूसरी है पीपी एम यानि प्रोग्रेसिव पार्टी को रूल कर चुके है इन्होंने पीपीएम को अन्बन शुरू हो गई और यह अन्बन बढ़ते चले गई और कुछ महने पहले अब्दुल गयूंग ने अपनी बनाएवी खुद की पार्टी से क्यूट कर दिया करीब 12 MPs को लेकर और यह जाकर मिल अपोजिशन में और माल्दिफ्स के प्रेज़ेंट अब्दुल यमीन ने उन सभी MPs को सस्पेंट कर दिया और वो चले गए सुप्रीम कोर्ट में यही से माल्दिफ्स की क्राइस शुरू हो गई और सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया माल्दिफ्स गवर्नमेंट को कि इन सभी MPs का सस्पेंशन रिवोक किया जाए यानि वापस ले लिया और एक्स प्रेज़ेंट मुम्मद नशीद के ऊपर जो अरेश्ट फॉरंट है उसे भी हटा दिया जाए लेकिन अब्दुल्यमीन ने ऐसा करने से मना कर दिया दोस्तों इसका बहुत ही बड़ा कारान है क्यूंकि अगर यह वो 12 MPs का सस्पेंशन रिवोक करते हैं अब आप मालदिफ्स प्रेज़ेंट ने एमर्जेंसी डिकलेर कर दिया और दिकलेर करने के कुछी घंटों बात वह सुप्रीम कोट के पांच जजों में से दो जज़ को गिरिफतार कर लिया और बचे तीन जज़ को धरा धमका कर उनसे वो और जिस पे MPs का सस्पेंशन रिवोक करना है और इंडिया और वेस्टन पावर सपोर्ट कर रहे है एक्स प्रेजेंट मुमद नशीद को जो अब UK में है और इनके उपर एरेस्ट वरंट हटाने के बाद अब वह वापस आकर अपना एलक्शन लड़ना चाहते है 2018 में दोस्तों ये चोटी से कंडरी मालदिफ्स ने प सब्सक्राइब करना ना भोले वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यावा थैंक्यू